नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल योगेश कुमार पर। आज की वीडियो में हम N I O S D L Ed breaking news लेकर आए हैं, जिन्होंने फर्स्ट ऑप्शन से फॉर्म भर दिया है यूपी टेट का N O S D L Ed से, और N O I S D L Ed की मिनिमम CALIFICATION क्या है, यह सब कुछ जानिए इस वीडियो में। यह जानने के लिए शुरू से लेकर अंत तक देखें इस वीडियो को। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक व शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। प्यारे साथियों, बहुत से विद्यार्थियों ने कमेंट करके पूछा है कि sir N O I S D L Ed में हमने यूपी टेट में फर्स्ट ऑप्शन से फॉर्म फिलअप कर दिया है, क्या कोई समस्या होने वाली है? हम आपको बताते हैं कि आपने N I O S D L Ed से फर्स्ट ऑप्शन से यूपी टेट का फॉर्म फिलअप कर दिया है तो आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। यदि आपका बहम है, आप को बहम हो गया है तो आप दोबारा भर सकते हैं, वैसे दोबारा उसकी आवश्यकता नहीं है। कितने ही अभ्यर्थियों ने कमेंट्स करके पूछा है कि sir minimum minimum qualification N O S D L Ed में क्या है, टेन प्लस टू या ग्रेजुएशन यूपी में। तो हम बताते हैं कि N I O S ten plus two level वाले भी ने भी की है और आपके ग्रेजुएशन स्तर पर भी की है। तो ग्रेजुएशन स्तर पर जो है वो वैलिड है, वे यूपी टेट भर सकते हैं, उनके CALIFICATION ऑप्शंस में कोई दिक्कत नहीं है, उनका एक्सेप्ट कर लिया जाता है। परंतु जैसे ही टेन प्लस टू वाले हैं, जब वे CALIFICATION भरते हैं तो CALIFICATION में नोट परसेंटेज रिक्वायर्ड ऐसा लिखा हुआ आता है। तो यही ये कारण है कि आपने ग्रेजुएशन नहीं किया है, आपका इंटर में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए थे और ग्रेजुएशन में भी आपके फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए थे, इस वजह से आपके CALIFICATION ऑप्शंस में ऐसा आ रहा है। परंतु यदि जो ग्रेजुएशन किया है जिन्होंने फिफ्टी परसेंट मार्क्स है और इंटर में भी, तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, उनका फॉर्म फिलअप हो रहा है, वे भर सकते हैं। ओके साथियों, यदि आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक व शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय भारती।